हाय एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं mung toast बनाने लिए जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चे लोग के स्कूल स्टार्ट हो चुके हैं और हमें समझ में नहीं आता रोज़ रोज़ उन्हें टिफ़िन में क्या तो जो breakfast बहुत ही ज़्यादा healthy हो और बहुत ही ज़्यादा फटाक से बन जाती है। इस recipe में मुश्किल से सिर्फ दस मिनट भी नहीं लगते, बहुत फटाक से recipe बन जाती है। तो फ्रेंड, इस recipe को हम बनाना स्टार्ट कर सबसे पहले हम यहाँ पर जो खड़ी वाली मूंग होती है ना, हरी वाली, वो ले लेंगे। इसे हमने रात में भिगाया था क्योंकि हमें सुबेरे लंच बॉक्स बनाना था, टिफ़िन बनाना था, तो इसे हमने भिगा दिया था। यहाँ पर मैं थोड़ा सा ले ले रही हूँ उसका पानी निकाल के, और यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और करके इसे थोड़ा दरदरा, इसका दरदरा ही पीसना है, पेस्ट नहीं बनाना है। हल्का सा पानी डाल के आप लोग इसे पीस लीजिए। इसे एक बर्तन में निकाल देंगे। इसमें मैं ऐड करूँगी वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर बेसन लिया हुआ है। आप लोग बेसन इसमें अगर आप लोग को ज़रूरत पड़े तो आप लोग बाद में और मिला सकते हैं। यहाँ पर वन टेबल स्पून हम खड़ा वाला जीरा लेंगे और यहाँ पर मैंने टेस्ट अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डाला हुआ है। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के लिए पानी का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी दाल जो होती है वो गीली होती है। इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तावा ले लीजिए रोटी वाला, या फिर आपके घर में पैन होगा तो आप लोग वो पैन ले लीजिए। उसमें वन टेबल स्पून आप लोग घी या ऑयल लगा लीजिए। घी लगा रहे थोड़ा ज़्यादा लगाइए, ऑयल लगा रहे तो बिल्कुल कम लगाइए। तो थोड़ा सा यहाँ पर घी या ऑयल लगा लेंगे और वन टेबल स्पून हम यहाँ पर एक से दो चम्मच जो हमने पेस्ट बना कर रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को लो करके रखेंगे और इसे अच्छे तरीके से चम्मच से फैला लेंगे। और इसे मैं ब्रेड के ऊपर लगाऊंगी, तो इसलिए मैं यहाँ पर चौकोन शेप में इसे बना रही हूँ। जिस तरह ब्रेड स्क्वायर शेप में होता है ना, बिल्कुल वैसे ही इसे बना लेंगे। और इसे एक सेकंड के लिए ऐसे ही हम पकने देंगे। अगर आप लोग चाहें तो इसका ऐसे ही भी बना के breakfast रेडी कर सकते हैं, बहुत यम्मी लगता है खाने में। और एक साइड का होने के बाद में दो से तीन मिनट होने के बाद में इसे मैं अच्छे तरीके से दूसरे साइड भी पलट के अच्छे तरीके से सेक लेंगे। और पलटने के पहले ना इसके ऊपर हल्का हल्का सा थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। तो ऑयल लगाने के बाद में ये देखो कितने आराम से कितना बढ़िया से निकल जाता है। तो इसे मैं पलट के दोनों साइड से अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन करके थोड़ा क्रिस्पी तक इसे हम सेक लेंगे। और इसे दोनों साइड से उलट पुलट करके सेकने के बाद में आप लोग देख सकते हैं बहुत आसानी से बन जाता है। जिसमें हम रोटी बनाते हैं ना उसमें भी ये बन जाता है, बिल्कुल भी नहीं चपकता है ये। तो ये होने के बाद में इसे मैं निकाल लेती हूँ और उसी पैन में हम थोड़ा सा और घी लगाएंगे या तेल लगाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाना, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। और जो हमने मैंने यहाँ पर जो ब्रेड लिया हुआ है ना, ये ब्राउन वाला ब्रेड है, इसे भी हम तावे में उलट पुलट करके थोड़ा हल्का क्रिस्पी तक आने तक इसे सेक लेंगे। और तावे में इस तरह आप लोग सेक लीजिए। और सेकने के बाद में यहाँ पर मैं टमाटो केचप लगा रही हूँ। आप लोग थोड़ा स्पाइसी खाते हैं तो आप लोग शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं। यहाँ हम बच्चों के लिए टिफ़िन बना रहे हैं इसलिए मैं केचप लगा रहे हैं। वन टेबल स्पून यहाँ पर केचप लगा देंगे और थोड़ा सा हल्का सा हम यहाँ पर जो चीज़ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ प्रोसेस चीज़ है, इसे हल्का सा घस के इसमें डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप लोग चाहें तो इसकी भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है डालना। तो पर बच्चों की बहुत ज़्यादा चीज़ पसंद होती है इसलिए हल्का सा चीज़ डालेंगे तो बच्चा पूरा नाश्ता फिनिश कर देंगे। तो चीज़ और ब्रेड होने के बाद में यहाँ पर जो हमने mung let का जो ये मूंग टोस्ट बना के रखा था इसके ऊपर रख देंगे।
और उसे दबा के हल्का सा प्रेस प्रेस करके इसे हम यहाँ पर अच्छे तरीके से सेक लेंगे। हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे ताकि बच्चे लोग खाए तो बहुत ज़्यादा यम्मी लगे, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगे। तो यहाँ गैस की फ्लेम को मैं बंद कर दूँगी और इसे हम निकाल लेते हैं। और यहाँ हमारा mung toast बन के रेडी हो गया, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है, बहुत ज़्यादा यम्मी दिख रहा है। इसे मैं आप लोगों को कटिंग करके दिखा देती हूँ। देख सकते हैं आप लोग कितना ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट है। तो ये बच्चों के लिए lunch box, healthy lunch box ready हो चुका है। आप लोग इसे बच्चे भी खा सकते हैं, आप लोग बड़े भी खा सकते हैं। आप लोग भी इसे ज़रूर बनाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।